हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel UPSC NUT. I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल UPSC NUT में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं IDBI bank की नोटिफिकेशन आ चुका है, उसके जो फॉर्म फिल है वो फिल फॉर्म फिल करने की डेट आ चुकी है। आज हम बात करेंगे उसमें कि फॉर्म डेट की फिल की क्या डेट है, लास्ट डेट क्या है और क्या उसका प्रोसीजर है। ठीक है, तो आप लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन पे बटन दबा लीजिए, आपको नोटिफिकेशन मिले। ठीक है, और आप लोग वीडियो तो देख रहे हो बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को प्लीज़। Thank you. Video की ओर हम चलते हैं। IDBI bank का ये फॉर्म निकला है, है ना, IDBI bank. ठीक, इसकी बात करें कि इसकी जो पेमेंट की लास्ट डेट है कब है, तो ये है 28 तारीख, 28 फरवरी। कब है? 28 फरवरी को ये फॉर्म लास्ट डेट है इसकी भरने की। इसकी बात की जाए कब फरवरी से स्टार्ट फॉर्म हो गया है, 17 फरवरी से। ठीक है, और 28 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। नेक्स्ट इसकी बात करें कि इसमें पोस्ट कौन सी है, तो इसमें पोस्ट असिस्टेंट मैनेजर की है। कौन सी पोस्ट है? असिस्टेंट मैनेजर की। ठीक है, और आगे बात की जाए कि इसमें टोटल वैकेंसी कितनी है, तो इसमें टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो टोटल वैकेंसी इसमें 600 है। ये देखो लिखा भी है, टोटल वैकेंसी इसमें 600 है। इसमें जो जनरल की है वो 244 वैकेंसी है, एससी के लिए 190, एसटी के लिए 17, ओबीसी के लिए नवासी, 89, ईडब्ल्यूएस के लिए 60। ठीक है, बाकी पीडब्ल्यूडी वालों के लिए 8 8 8। ठीक है, नेक्स्ट अगर इसमें बात करें कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, तो ये पोस्ट, इस पोस्ट के लिए वो असिस्टेंट मैनेजर पोस्ट के लिए है। किसके लिए है? असिस्टेंट मैनेजर के लिए, असिस्टेंट मैनेजर। ठीक है, इसमें बात की जाए क्या मांगा है क्वालिफिकेशन में, तो इसमें ग्रेजुएशन मांगा है किसी भी यूनिवर्सिटी से, लेकिन इसमें एक शर्त है कि मिनिमम 2 साल का इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए बैंकिंग फाइनेंशियल का, लिखा भी है। ठीक है, इसमें 2 साल का इसमें आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए ग्रेजुएट की डिग्री होने के साथ साथ। इसमें जो एज का है वो 21 साल से लेके वो 30 साल तक भर सकते हैं, मिनिमम 21 साल, मैक्सिमम 30 साल वालों तक। ठीक है, कुछ में एज का रिलैक्सेशन भी है, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। जो इसकी ऑनलाइन टेस्ट की डेट है, जो कब टेस्ट होगा वो अप्रैल 2023 में संभावना है, टेंटेटिव लिखा है, तो इसमें संभावना है कि अप्रैल 2023 में इसका एग्जाम होने की पूरी संभावना रहेगी। जो बोर्ड टाइमलाइंस है, जो बोर्ड टाइमलाइंस क्या इसमें बोल रहा है, कट ऑफ डेट एलिजिबिलिटी, जो एज क्वालिफिकेशन वगैरह है वो 1 जनवरी 2023 से लागू होगी इसमें। ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट हो गए हैं, तो 17 फरवरी से स्टार्ट हुए हैं, मैंने आपको भी बताया ही है। अट्ठाईस फरवरी तक फॉर्म ये फिल होएगी। ठीक है, 17 से लेके 18 तक, तो फॉर्म फिल कर लो क्योंकि डेट काफ़ी कम ही है, जल्दी जल्दी। और इसको जो एग्जाम की ऑनलाइन टेस्ट की डेट है अप्रैल 2023, ये संभावना है अभी, ये फाइनल डेट है नहीं। नेक्स्ट इसमें बात करें कि इसका जो एज का है, मैंने आपको ऊपर बताया 21 साल मिनिमम, मैक्सिमम 30 साल है। ठीक है, और इसमें जो ग्रेजुएट ग्रेजुएशन मांगा गया है, ग्रेजुएशन होना चाहिए कोई भी यूनिवर्सिटी से।
इसमें बोला भी गया है वर्क एक्सपीरियंस, देखो वर्क एक्सपीरियंस इसमें कहा गया है कितना, मिनिमम दो साल का, ठीक है। बैंक का हो, फाइनेंशियल सर्विस का हो, या फिर नॉन माइक्रो फाइनेंस का हो, नॉन बैंकिंग कंपनी का हो, किसी का भी चलेगा, पर दो साल का किसी फाइनेंशियल सेक्टर का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट इसमें अगर बात करें हम इसका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है, तो सिलेक्शन का जो प्रोसेस में बताया गया है, ऑनलाइन टेस्ट होगा, ओटी माध्यम से टेस्ट होगा, ऑनलाइन टेस्ट, कौन सा टेस्ट, ऑनलाइन टेस्ट होगा, ठीक है। देन इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर डीवी होगा। पहले ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। क्या होगा, पर्सनल इंटरव्यू। तो तीन स्टेज में आपका ये प्रोसेस पूरा होगा, ठीक है। छोटा सा pre medical requirement medical test भी होगा, लेकिन वो इतना आपको प्रेशर उस पर नहीं लेना है माइंड पे, तो छोटा पूरा है। जैसे मान लो कि कुछ खराबी तो नहीं है, जैसे आपने मान लो डाल दिया है कि हम दिव्यांग नहीं है, तो फिर हो ऐसा समथिंग, तो उसका छोटा सा मेडिकल भी होगा, उसकी टेंशन आपको नहीं लेनी है। इसमें जो पेपर की बात की जाए कि ऑनलाइन टेस्ट में कौन कौन सा इसमें आएगा सब्जेक्ट, तो ऑनलाइन टेस्ट की बात करें कौन कौन से इसमें सब्जेक्ट वगैरह आएंगे, तो इसमें रीजनिंग आएगा, लॉजिकल रीजनिंग वगैरह, इंग्लिश आएगी, मैथ आएगी, एप्टीट्यूड आएंगे और जनरल इकोनॉमी अवेयरनेस के क्वेश्चन आएंगे। जीएस मतलब जनरल अवेयरनेस के साथ साथ जैसे बैंकिंग के, कंप्यूटर के, है ना, ये क्वेश्चन भी आएंगे। अब क्वेश्चन की बात की कैसे आएंगे, रीजनिंग के टोटल साठ क्वेश्चन होंगे, साठ नंबर के होंगे, ठीक है, मतलब एक क्वेश्चन एक नंबर का। इंग्लिश के भी चालीस क्वेश्चन होंगे, चालीस नंबर के होंगे, ये भी एक क्वेश्चन एक नंबर का है। मैथ के एप्टीट्यूड की बात की जाए तो चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के, मतलब ये भी एक नंबर का है। जनरल अवेयरनेस की बात की जाए साठ क्वेश्चन साठ नंबर के, मतलब ये भी एक। टोटल आप बात की जाए तो जितने दो सौ क्वेश्चन हो रहे हैं आपके, दो सौ क्वेश्चन वो दो सौ नंबर के हैं, ठीक है। टोटल इसमें समय होगा दो घंटे का, दो आवर का इसमें समय दिया जाएगा, टू आवर का इसमें पूरा समय होगा, ठीक है। बात की गई है कि किस तरीके से होगा इसमें सिलेक्शन, तो इसमें कट ऑफ बेस पे होगा, जो मेरिट बनेगी ना, जैसे आपका जो भी नंबर आएंगे उस पर मेरिट बेस पे होगा, ठीक है। इसमें रॉन्ग क्वेश्चन, नेगेटिव मार्किंग है इसमें, नेगेटिव मार्किंग है इसमें, नेगेटिव मार्किंग कितनी है, नेगेटिव मार्किंग इसमें zero point two five percent की है। देखो जीरो पॉइंट टू फाइव मतलब आपके अगर चार क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो आपका एक क्वेश्चन जो सही होगा वो आपका गलत माना जाएगा, ठीक है। जीरो पॉइंट टू फाइव की है। एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे, जो एज में रिलैक्सेशन है, एज लिमिट का जो रिलैक्सेशन है वो कितना है, तो बात करें एससी और एसटी वालों के लिए पाँच साल दिया गया है इसमें, ओबीसी वालों के लिए जो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं उनके लिए तीन साल का दिया गया है इसमें, ठीक है। जो दिव्यांग हैं उनके लिए दस साल का दिया गया है, और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए पाँच साल का है।
अप्लाई कैसे करना है, इसमें दिया गया है हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है। तो 17 फरवरी से फॉर्म स्टार्ट, 28 फरवरी लास्ट डेट, ठीक है। इतने में ही इसका फॉर्म, फॉर्म आपको एक्सेप्ट किया जाएगा, इसके बाद एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। पर्सनल ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल के इसको फॉर्म को पहले लॉगिन करना होगा। देन उसके बाद में डिटेल्स, जो भी डिटेल्स होगी वो आपको फिल करनी होगी। थंब इंप्रेशन लगेगा, फोटोग्राफ लगेगा, थंब इंप्रेशन लगेगा, हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन फॉर्म भी लगेगा, सिग्नेचर लगेगा इसमें, ठीक है। आपको ये सब आपको फिल करना पड़ेगा वहाँ पे। थंब इंप्रेशन, फोटोग्राफ, अपना फोटोग्राफ कोशिश करो कि 3 से 4 महीने से ज़्यादा पुराना ना हो फोटो आपका, है ना, कभी कभी नहीं तो रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो 3 से 4 महीने का फोटोग्राफ हो, थंब इंप्रेशन, हैंड रिटन मतलब हाथ से लिखा हुआ डिक्लेरेशन फॉर्म इसमें, अ, फिल होगा स्कैन करके, और सिग्नेचर, ठीक है। देन इसके बात करें कि फिर इसमें फीस कितना लगेगी। फीस ऑनलाइन पेमेंट के मोड में फीस जाएगी, ठीक है। फीस का भी प्रोसीजर वही है कि, अ, दो सौ रुपये जो फीस है, कितना, दो सौ रुपये, दो सौ रुपये एस सी के लिए, एस टी के लिए और पी डब्ल्यू डी वालों के लिए। एक हज़ार रुपये जो फीस है वो फीस है जनरल वालों, कितना, एक हज़ार रुपये फीस जनरल वालों के लिए, ठीक है। फ्रेंड्स ये वीडियो में इतना ही था। मोबाइल आप कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड से, इंटरनेट बैंकिंग के, आई एम पी एस से, कैश कार्ड या मोबाइल वॉलेट से, ठीक है। और आपको मैंने वीडियो बता दिया है कि इन्फॉर्मेशन है IDBI bank का, आप लोग फॉर्म फिल कर लो, जिससे कि टाइम के रखते हुए आपको सेंटर भी अच्छे से मिल जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ओके दोस्तों, थैंक यू। वीडियो देखने के लिए पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए आप लोग नए हो, और चैनल को शेयर कीजिए जिससे कि और भी लोग इस चैनल से जुड़ सकें, सबको लाभ हो। ओके दोस्त, थैंक यू, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।